हेलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर अर्चना माइन हिपनेटिजम चैनल बीती ताहे बिसार दे आगे की सुधिले यानी जो बीत गई सो बात गई एक नए सवेरे में नए उत्साह के साथ आगे बढ़े मार्चौं दोस्तों अब तक की जिन्दगानी में हम सब ने बहुत कुछ हासिल किया है कुछ खोया कुछ पाया है जहां एक तरफ गुदगुदाती हुई मिठी मिठी यादे हैं वहीं कुछ ऐसे लम्हें भी हैं जिनका हमें बहुत अफसोस है जिनको फिर से जीने का मौका मिल जाए तो हम बहुत कुछ अलग तरीके से करके सब चीजें ठीक कर लेंगे या शॉर्ट में कहूं तो हम इन्हें डिलीट या अंडू करके बेटर तरीके से रीडू करना पसंद करेंगे काश ऐसा मुंकिन होता लेकिन हम भी चानते हैं कि ऐसा है नहीं हमारे हाथ में ना तो बीता हुआ कल है ना ही आने वाला कल अगर कुछ है तो सिर्फ और सिर्फ आज का ये पल इसी लिए तो इसे कहते हैं प्रेजन्ट जिसका मतलब होता है तोफ़ा या उपहार तो मित्रों आज में ही रहे उसी पर कॉंसेंट्रेट करें ऐसे बहुत से कारे हैं जो हमने वर्षों पहले काफी कॉंफिदेंस है किये थे पर आज वो काफी फणी लगते हैं और हमें हैरान भी कर देते हैं कि आखिर हमने यह कैसे और क्यों किया होगा लेकिन गुड नियूज ये है कि ऐसा होते रहना एक बहुत बढ़िया बात है क्योंकि अगर कुछ पहले का अच्छा याद आता है तो उसे याद करके आनदित होते हैं मज़ा आता है और अगर कोई कल्ती कर दी है वो चीज़े याद आती है तो उन्हें समझ कर सुधार कर हम फ्यूचर में एक बहतर इंसान बनते जा सकते हैं इसी तरह सबके परस्नाल्टी वक्त और तजुर्वे के साथ उन्नत होती चली जाती है फ्रेंस अगर कोई हमारा कॉलेज का क्लास्मेट जैसा कॉलेज के दिनों में था अगर वो मिल जाए दस या भी सालों के बाद तो उससे वैसाई एक्सपेक्ट करना अधिकतर गलत सिद्ध हो जाता है क्योंकि वह भी अपनी जीवन यात्रा में अपनी परिश्रम, समझ, अनुभव, हालात और नियर एंडियर वन्स के सपोर्ट के साथ बदल जाता है बैतर हो जाता है और यहां तक कि लोग कभी-कभी इतना ट्रांस्फरम हो जाते हैं कि उन्हें पहचनना भी दुश्वार हो जाए उनका यहां नया रूप देखकर, इमर्ज हुआ देखकर बहत खुशी होती है लेकिन यह सब तभी संभव हैं जब हम सब को एक और चांस दें खुले मन से और खुले अजरिये से फ्रेंज हमारे सोचने का यह बहर खुबसूरत और रहात देने वाला यह तरीका है कि चाहे हमारी उम्र आज कितनी भी हो अपने कल को खुशनमा बनाने के लिए हम यह सोचें कि हमारे आगे के जीवन का आज ही पहला दिन है आए सात्यों अपने उम्मीदों को हम जिंदा रखें दूसरों से अपेक्षाएं कम करें सभी को खुद को भी हर चीज के लिए शमा करें मुस्कुराएं प्रकृति के साथ समय बिताएं नई दोस्त नई होबीज बनाएं जू जैसा है उसमें पॉजिटिव ढून कर उसे दिल से एकसेप्ट कर लें किसी भी सिच्वेशन को अपने उपर हावी ना होने दें बलकि अपनी कोशिशें जारी रखें वाक पर जाएं मुवीज देखें और कभी ना भूलें जिस द्यालो उपरवाले ने आज तक हमारे सिर पर अपना प्यार और आशिरवात का हाथ रखा है वो आगे भी हमारी जीवन नईया को मजदार में आखिर क्यों छोड़ देगा अगर हमें उसने मुश्किलों में डाला भी है तो कुछ सिखाने के लिए और हमें शक्ति दिया है कि हम उन हालात का सामना कर सकें तो साथियों बीती ताही बिसार दे आगे की सुधिले अभी आपके लिए इतना ही आपके जोश को नेक्स्ट लेवल पर ले जाने के लिए एक नई टॉपिक के साथ मिलोंगी बहुत ज़ग Till then, take it easy, just rise and shine like the rising sun Stay happy, stay safe, see you, bye bye झाल